हेलो एंड welcome दोस्तों, Technical Salman चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। तो फाइनली दोस्तों आज के वीडियो में बात कर रहे हैं ओप्पो के K12x 5G phone में अगर आप लोग इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट लॉक को सेटअप करना चाहते हो या आप लोग साथ में फेस लॉक को भी सेटअप करना चाहते हो तो फाइनली दोस्तों आप लोग सही वीडियो पे आ चुके हो। इस वीडियो में आप लोग को display fingerprint lock and face lock भी सेट करके बता रहा हूं एंड स्क्रीन लॉक पासवर्ड को कैसे लगाना है उसके बारे में भी आपको बताऊंगा। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर मेरा फोन देख सकते हो, मेरे फोन में कोई भी पासवर्ड नहीं लगा होगा। यहाँ पर देख सकते हो मैंने अनलॉक किया, अनलॉक हो चुका है। यहाँ पर देख सकते हो मेरे फोन में कोई भी पासवर्ड नहीं लगा है। तो पासवर्ड लगाकर आपको दिखाऊंगा एंड डिस्प्ले फिंगरप्रिंट लॉक भी लगाकर दिखाने। वीडियो को एंड तक देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। तो चलते वीडियो को शुरू कर लेते हैं। इससे पहले दोस्तों हमारे वीडियो को लाइक कर लेना एंड इंस्टाग्राम का लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके आप लोग फॉलो कर लेना। तो चलते स्क्रीन पर और आप लोग को चलकर बता देते हैं।
Welcome to my YouTube channel Technical Salman.
तो फाइनली दोस्तों साइड में स्क्रीन रिकॉर्डिंग देखने मिलेगा। तो यहां पर आपको बताने वाला हूं इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट लॉक कैसे लगाओगे अपने ओप्पो के K12x 5G phone के अंदर। अब यहां पर स्क्रीन लॉक पासवर्ड लगाने का आसान तरीका है। फाइनली अपने फोन के सेटिंग के अंदर आपको आना है, स्क्रीन पे आपको क्लिक करके सेटिंग के अंदर आना है। उसके बाद आपके फोन में एक ऑप्शन मिल जाता है, नीचे स्क्रॉल करके आओगे यहाँ पर मिलेगा सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी का ऑप्शन, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपके फोन में यहाँ पर मिल जाता है डिवाइस मैं, यहाँ पर आपको मिल जाता है, यहाँ पर सेट स्क्रीन लॉक का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक कर लेना है। जैसे क्लिक करोगे आपके पास तीन से तीन ऑप्शन मिलेंगे एंड तीनों में से एक नंबर पासवर्ड है जो कि पिन पासवर्ड लगाने का ऑप्शन मिलेगा। आप यहाँ पर पिन पासवर्ड लगा सकते हो, मैं यहाँ पर लगाकर दिखाता हूँ। पिन पासवर्ड यहाँ से आप इस तरीके से डालोगे एंड आपके फोन में पासवर्ड लग जाएगा। अगर आपको फोर डिजिट का लगाना है तो आप फोर वाले पे क्लिक करके यहाँ पर फोर वाला डिजिट खोज सकते हो, यहाँ पर आप पासवर्ड से डाल सकते हो। दोबारा पासवर्ड डालोगे तो यहाँ पर आपका पासवर्ड डल जाएगा एंड यहाँ पर आपका इनेबल फेस लॉक का ऑप्शन आएगा। अब यहाँ पर देख सकते हो इनेबल फिंगरप्रिंट का ऑप्शन आएगा। अब फिंगरप्रिंट वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे, जैसे ही यहाँ पर इनेबल पे क्लिक करते हो उसके बाद आपका यहाँ पर फिंगरप्रिंट अटैच करने का ऑप्शन आएगा। अगर आपके फोन में साइड वाला फिंगरप्रिंट है तो साइड से आप लोग यहाँ पर लगा सकते हो, साइड से। अदरवाइज आपके पास इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट है तो आप लोग इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेटअप कर पाओगे। तो मैं यहाँ पर करके दिखाता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पर क्लिक किया, यहाँ पर मेरा सेटअप हो रहा है, आप लोग को दिख रहा होगा। मैंने सेटअप कर रहा हूँ यहाँ पर कंप्लीटली और आपको लगाकर हटाते रहना, जैसे कि मैं यहाँ पर लगाकर हटाते रहता हूँ तो आपको दिख रहा होगा। तो इस तरीके से आपको सेटअप कर लेना है अपने फोन में। अब मैंने यहाँ पर सेटअप करके आपको दिखाऊंगा कंप्लीट अपने ओप्पो के K12x 5G phone के अंदर। तो मैं यहाँ पर सेटअप कर लेता हूँ, डन करने का ऑप्शन आ जाएगा, मैं यहाँ पर डन कर लेता हूँ। डन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर ऐड फेस लॉक का ऑप्शन आएगा, ऐड फेस लॉक पे क्लिक करोगे एंड यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाते हैं कुछ। यहाँ पर ऐड फेस पे क्लिक करना है, उसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है, उसके बाद आपका फेस दिखाओगे यहाँ पर कंप्लीट फेस लॉक डन हो जाएगा। उसके बाद आपको डन पे क्लिक करके एंड इस फीचर्स को ऑन करना है, app lock and private self का ऑप्शन, इन दोनों को ऑन करना है। और यहाँ पर आपको पासवर्ड डालना है इस तरीके से स्क्रीन का पासवर्ड डालने के बाद दोबारा से आपको यहाँ पर पासवर्ड इस तरीके मांगा, इसको ऑन करने के बाद आपको पासवर्ड को डाल लेना है और उसके बाद आपका ये सब इनेबल हो जाएगा। इससे क्या होता है कि अगर आप लोग किसी भी ऐप को लॉक कर रखो तो उसे आप लोग अपने फिंगरप्रिंट से अनलॉक कर पाओगे आसानी तरीके से, और ये चीज आप लोग को आसानी तरीके से देखने को मिल जाएगी। तो फिंगरप्रिंट लॉक आप लोग को लगाने के बाद आपके फोन में इस तरीके से इनेबल कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ से बैक कर लेना है। एक और ऑप्शन आपको इनेबल करना है, जैसे कि रिक्वायर पासवर्ड तो पावर ऑफ का ऑप्शन। इससे को क्या होता है कि अगर आप लोग अपने फोन को पावर ऑफ करने जाते हो तो आपका फोन स्विच ऑफ नहीं कर पाएगा कोई बिना पासवर्ड को एंटर किए। तो जो स्क्रीन का पासवर्ड आपने लगा रखा है वही काम इस पे भी आने वाला है। तो इस चीज को आपको इनेबल कर लेना है। उसके बाद आपको बैक कर लेना है। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है, आपके फोन में डिवाइस अनलॉक पे क्लिक करना है, फिंगरप्रिंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना, फेस एंड फिंगरप्रिंट लॉक पे क्लिक करके एंड यहाँ पर आपको फिंगरप्रिंट पे क्लिक करके आना है। पासवर्ड मांगेगा, पासवर्ड को इंटर कर लेना है। उसके बाद आपके पास यहाँ पर कुछ ऑप्शन मिलेंगे एनिमेशन, जैसे कि फिंगरप्रिंट एनिमेशन पे क्लिक करना है और यहाँ पर अलग-अलग फिंगरप्रिंट एनिमेशन आप लोग अटैच कर सकते हो और यूज कर सकते हो, जो कि आपको देखने को मिल जाएगा। और यूज करने के बाद आपको यहाँ से बैक कर लेना है। उसके बाद आपको क्विक लॉन्च का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आप इसे भी इनेबल कर सकते हो, जो कि आपको अनलॉक करते समय ये फीचर्स देखने को मिलेगी। तो इन सभी को इनेबल करने के बाद आपको फेस लॉक वाले ऑप्शन पे आना है और फेस वाले ऑप्शन पे स्क्रीन पासवर्ड को इंटर करना है। और यहाँ पर आपको फेस लॉक का एनिमेशन कोई भी शो नहीं करता, इसके अंदर आपको नहीं मिलता है ओप्पो के K12x 5G phone के अंदर, लेकिन आप लोग फिंगरप्रिंट एनिमेशन यूज कर पाओगे आसानी तरीके से। तो आपको यहां से देखने को मिल जाता है। अब यहां पर मैं फोन को लॉक करके दिखाता हूं। तो मैंने लॉक किया, अब देख सकते हो लॉक करने के बाद हमारा फोन यहाँ पर फिंगर पे क्लिक करता हूं तो अनलॉक हो जाता है आसान तरीके से, देख सकते हो। तो बेटर काम करेगा आप अगर इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट लॉक लगाते हो, जैसे कि आपको अगर इस तरीके से चाहिए तो मैं दिखाता हूँ, यहाँ पर फिंगरप्रिंट लॉक लगा, लगा रखा हूँ, तो मैं यहाँ पर फिंगरप्रिंट लॉक को भी डाल सकता हूँ आसानी तरीके से, कोई भी दिक्कत नहीं है। तो इस तरीके से आप लोग इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट लॉक लगा सकते हो अपने ओप्पो के K12x 5G phone के सेटिंग के अंदर से। अब बात करते हैं जो रिक्वायर पासवर्ड तो पावर ऑफ का ऑप्शन है, इस पर लॉन्ग प्रेस करते हो अपने फोन को एक बार पावर ऑफ कर देते हो। अब उसके बाद आप पावर ऑफ करने, लॉक करने के बाद यहाँ पर आप पावर बटन पर लॉक प्रेस करोगे एंड स्विच ऑफ करने जाते हो तो यहाँ पर आपको पासवर्ड डालने को बोलेगा। पासवर्ड जब तक डालोगे नहीं तब तक आपका फोन स्विच ऑफ नहीं होगा। तो ये बहुत ही बढ़िया सेटिंग होने वाला है। फाइनली दोस्तों अपने फोन में आप लोग जाकर ट्राई कर सकते हो and in display fingerprint lock and screen lock password को सेटअप कर सकते हो। फाइनली अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के इंप्रेस कर लेना ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं किसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, बाय दोस्तों।